हेलो एवरीवन, ये है basic calculation series की वीडियो नंबर 33, जिसमें हम ratios डिस्कस करने वाले हैं। इससे पहले, इस वीडियो को देखने से पहले मैंने ratio क्या है, ratio एंड प्रोपोर्शन टॉपिक से एक वीडियो बनाई है, उसको एक बार देख लेना, जिससे कि आपको ratio का मतलब समझ आ जाए। उसके बाद ये वीडियो देखना तो अच्छे से समझ आएगा। तो पहला question देखो, ये बिल्कुल बेसिक question लिया है मैंने आपको कॉन्सेप्ट सिखाने के लिए कि divide three ninety one rupees into three parts of one by two is to two by three is to three by four. तो आपको थ्री नाइन्टी वन रुपीज़ को तीन हिस्सों में बांटना है, किस ratio में, one by two, two by three और थ्री बाई फोर। अगर तो ये one is to two is to three दिया होता मान लो, तो तो बहुत easy था, आप इस इसके उतने हिस्से बना के ये थोड़ा बेसिक question हो जाता। लेकिन यहाँ पे क्या किया हुआ है, यहाँ पे इन ratios को एक होल नंबर में ना देकर इनको फ्रैक्शन में दिया हुआ है, ठीक है। तो ऐसे में आपको क्या करना है, सबसे पहला एक स्टेप बढ़ जाएगा बस, और कुछ नहीं है। ये स्टेप क्या होगा, पहले इनका फ्रैक्शन जो है वो ख़त्म करो, कॉमन करो इनको, एक ही लेवल पे एक ही स्केल पर लेकर आओ। वो कैसे करते हैं, देखो one by two is to two by three is to three by four, इनका डिनोमिनेटर जो है सेम करना है, क्योंकि अगर डिनोमिनेटर सेम हो गया तो ऊपर वाले नंबर करेक्ट अपने आप ratio में आ जाएंगे, ठीक है। तो डिनोमिनेटर सेम करने के लिए हम क्या करते हैं, तीनों नीचे डिनोमिनेटर्स का एलसीएम ले लेते हैं। तो टू, थ्री और फोर तीनों का एलसीएम आएगा बारह, ट्वेल्व। टू की टेबल में ट्वेल्व सिक्स पे आता है, सिक्स वन है सिक्स, ये बहुत बेसिक चीज़ें हैं। थ्री की टेबल में ट्वेल्व फोर पे आता है, फोर टू ज़ा एट, इसी तरह से फोर थ्री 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 ज़ा नाइन, राइट। तो पहली फ्रैक्शन बन गई सिक्स अपॉन ट्वेल्व, दूसरी बन गई एट अपॉन ट्वेल्व और तीस, तीसरी बन गई आपकी नाइन अपॉन ट्वेल्व। तो नीचे डिनोमिनेटर सेम हो गया, तो क्या मैं इसको लिख सकती हूँ six is to eight is to nine. तो ये ratio आपकी अभी होल नंबर्स में आ गई है। अब आपको क्या करना है, आपको इस ratio को, इस थ्री नाइन्टी वन रुपीज़ को six is to eight is to nine ratio में डिवाइड करना है, ठीक है। तो थ्री नाइन्टी वन रुपीज़ है, इनके कितने हिस्से करने हैं, इसके छः इधर, आठ इधर और नौ इधर, तीन हिस्से बनाने हैं इतने इतने। तो टोटल कितने पार्ट्स करने पड़ेंगे, नौ प्लस आठ प्लस छः, टोटल करो इट विल बी ट्वेंटी थ्री, तेईस हिस्से बनाने हैं। तो थ्री नाइन्टी वन को डिवाइड कर दो आप ट्वेंटी थ्री से, आपको सिंगल पार्ट की एक डिवाइड करोगे यू विल गेट सेवनटीन। तो एक हिस्से की वैल्यू आ गई सत्रह, तो छः हिस्सों की वैल्यू कितनी होगी, सेवनटीन इंटू सिक्स कर दो। एट पार्ट की वैल्यू होगी सेवनटीन इंटू एट कर दो, नाइन पार्ट की वैल्यू होगी सेवनटीन इंटू नाइन कर दो। यहाँ पे आपका आंसर आएगा वन ज़ीरो टू, इधर पे आपका आंसर आएगा वन थर्टी सिक्स और इन दोनों को मल्टीप्लाई करके आपका आंसर आएगा वन फिफ्टी थ्री। ये तीनों आपके आंसर्स हैं। आपने थ्री नाइन्टी वन रुपीज़ को किस ratio में, half is to two by three is to three by four ratio में डिवाइड कर दिया है।
नेक्स्ट question देखते हैं, question number two, divide rupees four six double zero among four people A B C D. तो चार हज़ार छः सौ रुपये हैं, उसमें चार लोगों को डिवाइड करना है उस रुपये को। So that B share is one by three of A and C share is two by fifth of B and D share is half of C. तो अब कैसे करना है इसको ध्यान से देखना। यहाँ पे चार लोग हैं, ए बी सी और डी। सबसे पहले तो एक्चुअल में हमें ये देखना है कि इन इनमें आपस में जो डिवीजन हो रहा है वो किस ratio में हो रहा है। तो पहली चीज़, फर्स्ट केस दिया हुआ है, B share is one by third of A. तो ए के शेयर से बी का शेयर वन बाय थर्ड है, यानी अगर ए, इस बात का मतलब अगर समझ आ गया, question समझ आ जाएगा, ध्यान से देखना। बी का शेयर जो है ए के शेयर का वन थर्ड है, तो ए का शेयर अगर तीन है, मैंने क्या बोला है, हमेशा डिनोमिनेटर वाला हो, मतलब पूरा पार्ट होता है, यानी कि डिनोमिनेटर वाले से कंपेयर कर रहे हो आप, तो थ्री में से बी का जो शेयर है वो एक है, तो इन दोनों का ratio बना थ्री इज टू वन। ध्यान से फिर से देखो, B share is one by third of A, तो ए का शेयर तीन है, तीन में से बी का शेयर कितना है, B share is one, one out of three, ठीक है। आगे देखते हैं, and C share of C share is two by fifth of B. अब सी और बी के बीच में दिया हुआ है ratio, सी का शेयर कितना है, टू बाय फाइव, तो फाइव क्या है, बी का शेयर अगर पाँच है तो सी का शेयर उसका दो पार्ट है, तो five is to two B और सी का ratio हो गया, ठीक है। फिर से देखो, C's share is two by five of B, C का शेयर कितना है, टू है, कितने में से, फाइव में से, तो फाइव हो गया बी का, सी हो गया टू। इसी तरह D share is, D's share is one by two of C, तो डी का जो शेयर है, और डी और सी के नीचे लिखोगे अब आप, डी का जो शेयर है वो सी का आधा है, तो इसका मतलब क्या हुआ कि अगर डी का जो शेयर है, डी का शेयर एक है, अगर सी का शेयर दो है, ठीक है, दो में से एक है, राइट। अब आपके पास अलग-अलग ratio के इनके ratios तो दिए हुए हैं, अब आपको इनको एक स्केल पे लाना है, इन चारों के ratio को एक स्केल पे लाना है। कैसे करोगे देखो, <clears throat> सी का ratio सेम है, डी बिल्कुल ठीक है, डी के साथ और कोई कंपैरिजन नहीं है, लेकिन बी के नीचे यहाँ पे एक में वन है, एक में फाइव है। तो आपको ऐसे केस में क्या करना है, आप अगर वन को इस ऊपर वाले ए और बी के ratio को फाइव से मल्टीप्लाई कर दोगे तो ये बी भी फाइव हो जाएगा पूरा। तो अगर आपको इसको फाइव बनाना है तो इसको भी से, इसको अगर फाइव से मल्टीप्लाई कर रहे हो तो इसको भी फाइव से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है। तो एक्चुअल में इनका ratio क्या आएगा, थ्री फाइव ज़ा ये हो गया फिफ्टीन इज टू, ये दोनों ही केस में फाइव है, ये दोनों ही केस में टू है और ये वन। तो एक्चुअल में ए बी सी डी का जो ratio है वो हो गया fifteen is to five is to two is to one, ठीक है।
अब ये इतना काम हो गया तो आपका आधे से ज़्यादा question यहाँ सॉल्व हो चुका है। आगे क्या करना है, आपको फोर सिक्स डबल ज़ीरो को चार लोगों में इस ratio में बांटना है। तो टोटल कितना है देखो, फिफ्टीन ए को मिलेगा, पाँच पार्ट बी को, दो पार्ट सी को और एक पार्ट डी को। तो टोटल कितने हिस्से बना रहे हो आप, फिर से ट्वेंटी थ्री, तेईस हिस्से करने हैं आपको इसके। आप किसके करने हैं, फोर सिक्स डबल ज़ीरो के। तो फोर फोर्टी सिक्स हंड्रेड को ट्वेंटी थ्री से आप डिवाइड कर दो, you will get two hundred. अब दो सौ रुपये एक पार्ट की वैल्यू है, एक पार्ट की वैल्यू दो सौ है, यानी डी का एक शेयर था तो डी को मिलेंगे दो सौ रुपये, ठीक है। दो पार्ट किसकी वैल्यू है, सी की, तो दो सौ का डबल कर दो, इंटू टू कर दो, फोर हंड्रेड मिलेंगे सी को। ऐसे ही बी को कितने मिलेंगे, इंटू फाइव कर दो तो थाउजेंड मिलेंगे फाइव को, two hundred into five, fifteen into two hundred कर दो तो थर्टी थाउजेंड मिलेंगे आपको, आ, इसको, सॉरी थ्री थाउजेंड मिलेंगे ए को। सो, इनका जो अमाउंट है वो डिस्ट्रीब्यूशन कुछ इस तरह होगा। अब नेक्स्ट question है, divide rupees four seventy in the ratio three A equals to four B equals to five C. अब ये बात जो दी हुई है इसको समझना है, इससे हमें ratios बनाने हैं ए बी सी के। तो ए बी और सी तीन लोग हैं, तीनों में कुछ ratio में डिवीजन करना है फोर सेवेंटी रुपीज़ का। किस ratio में करना है वो मैं आपको यहाँ समझाती हूँ। Three A equals to four B का मतलब क्या है, अगर मैं सिर्फ इतने पार्ट को देखूँ, ठीक है, तो three A equals to four B, इसको इधर उधर भेजते हैं चीज़ों को, थ्री को उधर भेज दो, बी को इधर ले आओ, तो ए बी इधर आएगा डिवीजन में आ जाएगा, और थ्री उधर जाएगा तो फोर की डिवीजन में आ जाएगा। तो ए अपॉन बी यानी ए ratio बी क्या हो गया, फोर इज टू थ्री, तो ए और बी का ratio हो गया फोर इज टू थ्री, पहली चीज़। दूसरा, अब इन दो केस को देखो, four B equals to five C, अब four B equals to five C है तो बी उधर भेजो, फाइव इधर भेजो, कैसे भी कर लो, तो ये हो जाएगा बी, सी इधर आएगा, फोर उधर जाएगा, फाइव अपॉन फोर, तो बी इज टू सी का जो ratio हो गया वो हो गया फाइव इज टू फोर। अब इस बात से हमें क्या समझ आया, देखो ए बी का ratio क्या है, four is to three, B और सी का ratio क्या है, फाइव इज टू फोर। अब इनका कॉमन ratio एक स्केल पे लाना है, कैसे करेंगे, ये आपका फोर है, ये दोनों डिफरेंट है तो मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। इसको मैं फाइव से मल्टीप्लाई कर देती हूँ और इसको थ्री से मल्टीप्लाई कर देती हूँ। अगर मैं यहाँ पे थ्री से मल्टीप्लाई करूँ तो मुझे इसको भी थ्री से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। अगर मैं इस ratio को, ए और बी के ratio को फाइव से मल्टीप्लाई करूँ तो इधर भी फाइव से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो four five is twenty, three into five दोनों ही केस में फिफ्टीन आएगा, four into three is twelve, तो इनका ratio बन गया twenty is to fifteen is to twelve. अब आपको चार सौ सत्तर रुपये को इस ratio में डिवाइड करना है। फोर सेवेंटी के कितने हिस्से बनाओगे, बीस प्लस पंद्रह प्लस बारह, कितने हो जाएंगे ये टोटल? ये हो जाएंगे आपके फोर्टी सेवन पार्ट्स, ठीक है। फोर्टी सेवन पार्ट्स यानी फोर सेवेंटी के फोर्टी सेवन पार्ट्स, यानी एक पार्ट दस रुपये का होगा। तो बीस पार्ट ए को कितना मिलेगा? ट्वेंटी इंटू टेन कर दो, दो सौ रुपये। फिफ्टीन बी को कितना मिलेगा? फिफ्टीन इंटू टेन कर दो, वन फिफ्टी रुपीज़। बारह वाला जो पार्ट है सी को, सी को कितना मिलेगा? एक सौ बीस रुपये। तो एक सौ बीस, डेढ़ सौ और दो सौ, ये इनका डिवीजन है। आई होप आपको ये question समझ आ रहा होगा। नेक्स्ट question है, two numbers are in ratio four is to five, ten is added to each and the ratio becomes six is to seven, find those numbers. एक, अ, दो नंबर हैं जिनका ratio four is to five है, उन दोनों में ही दस दस जो है ऐड किया गया दोनों ही नंबर्स में, और उनका ratio six is to seven हो गया। अब इस बात को ध्यान से देखना, दो नंबर थे जिसका ratio था, था फोर इज टू फाइव, दस ऐड किया ratio बन गया सिक्स इज टू सेवन, तो फोर में फोर से ratio बन गया सिक्स, ऐसे ही फाइव से ratio बन गया सेवन, यहाँ पे भी दो ratio बढ़ गया और यहाँ पे भी दो ratio बढ़ गया। कितना ऐड करने पे? दस ऐड करने पे, हर दस को ऐड करने पे ratio जो है प्लस टू हो रहा है। इसका मतलब है कि हर पाँच ऐड करने पे प्लस वन ratio बढ़ेगा, ठीक है। ये ध्यान से फिर से ये बात सुनो, हमारा जो हमने एक नंबर में कोई भी नंबर था उसमें दस नंबर ऐड किया और उसका ratio दो से बढ़ गया, तो दस नंबर बढ़ाने पर दो ratio बढ़ रहा है, यानी पाँच बढ़ाने पर एक ratio बनेगा, यानी एक पार्ट की वैल्यू, एक ratio की या एक पार्ट की वैल्यू फाइव है। आपसे अब क्या पूछ रहा है question में? फाइंड दोज नंबर्स, नंबर बताओ। तो एक ratio की वैल्यू, एक पार्ट की वैल्यू फाइव है, तो four is to five ratio में अगर वो नंबर है तो पहला क्या होगा? फोर इज टू फाइव अगर वो नंबर का ratio है दोनों नंबर्स का, तो पहला नंबर क्या होगा? फोर इंटू फाइव कर दो और दूसरा नंबर में फाइव इंटू फाइव कर दो, क्योंकि एक ratio की एक पार्ट की वैल्यू फाइव है, ratio कितना है फोर, तो फोर इंटू फाइव पहला नंबर बीस, फाइव वाला ratio जो जाएगा वो जाएगा पच्चीस। दोनों का ratio आ गया, दोनों नंबर्स आ गए हैं। अब हम देखते हैं नेक्स्ट question. ये question बिल्कुल पिछले जैसा है, बस इसका थोड़ा सा, अ, लेआउट अलग है। कैसे करना है आपको? Students in different, uh, students of different classes are in ratio two is to three is to five. In every class twenty students are added and the ratio became four is to five is to seven. तो तीन क्लासेस हैं, उनमें जितने भी बच्चे हैं उनका ratio दिया हुआ है two is to three is to five. बीस बीस बच्चे हर क्लास में ऐड किए गए हैं, तो उनका जो ratio है वो बन गया है four is to five is to seven. फिर से बिल्कुल पिछले वाले जैसे question है, टू से ratio हो गया फोर, कितना ऐड करने पर? बीस ऐड करने पर। यहाँ पे भी देखो टू ratio बढ़ गया बीस ऐड करते, यहाँ पे भी बीस ऐड करते दो ratio बढ़ गया। तो टू पार्ट की वैल्यू, टू पार्ट की वैल्यू बीस है, तो वन पार्ट की वैल्यू कितनी होगी? ट्वेंटी अपॉन टू कर दो दस।
दस एक पार्ट की वैल्यू है तो टू पार्ट्स की हो गई बीस, तीन पार्ट की हो गई तीस और पाँच पार्ट की हो गई पचास। तो ये नंबर ऑफ़ स्टूडेंट्स है, ये आपका आंसर है। बहुत ही easy question था। नेक्स्ट question देखते हैं हम। इस question में है divide rupees one eighty among three people A B C such that if their share are decreased by rupees eight rupees ten rupees twelve respectively then remaining share will be four is to five is to six. Question देखो क्या कह रहा है। आपको एक सौ अस्सी रुपये को तीन लोगों में बांटना है ए बी और सी में। ऐसे बांटना है कि उनका जो शेयर है, अगर हम उसमें से, अब देखो क्या लिखा है decrease by rupees eight ten and twelve respectively इस वर्ड का मतलब होता है कि इसी सीक्वेंस में डिक्रीज होगा, जैसे यहाँ पे दिया हुआ है, जिस सीक्वेंस में ए बी सी दिए हुए यानी फ़र्स्ट अगर ए दिया है तो पहला ए जो आठ है यहाँ पे वो ए के लिए है बी जो है वो टेन यहाँ पे टेन जो है बी को रिप्रेजेंट कर रहा है और ट्वेल्व जो है सी के लिए दिया हुआ है। तो रिस्पेक्टिवली का मतलब है इसी सीक्वेंस में रहेगा राइट तो आपको बोला गया है कि ए से हम माइनस आठ रुपये कर दें और बी में से बी के शेयर में से माइनस दस कर दें और सी में से माइनस बारह कर दें तो इनका जो नया ratio बनेगा ना, वो बनेगा four is to five is to six. तो आपको बताना है, आपको क्या करना है, आपको एक सौ अस्सी रुपये को तीन लोगों में डिवाइड करना है, ऐसे डिवाइड करना है कि इतना इतना हटा दें तो उनका शेयर ये बन जाए, ठीक है। question समझ आया तो अब सॉल्यूशन देखते हैं। ध्यान से देखना है question को। टोटल है एक सौ अस्सी रुपये, ठीक है। एक सौ अस्सी रुपये में से आठ, दस और बारह, ये टोटल कितने में, तीस रुपये तो हमने हटा ही दिए, ठीक है। थर्टी रुपीज़ हम हटा देते हैं तो हमारे पास बचे डेढ़ सौ रुपये। अब इस डेढ़ सौ रुपये का हम क्या करेंगे, ध्यान से देखना। डेढ़ सौ रुपये में से डेढ़ सौ रुपये को हम डिवाइड कर रहे हैं four is to five is to six में, ठीक है। कुछ पैसे थे जिनको हमने तीन पार्ट में डिवाइड किया था एक सौ अस्सी में, पर हमें वो नहीं पता किस ratio में डिवाइड किया था। लेकिन जब हमने माइनस किया इसमें से आठ, इसमें से दस और इसमें से बारह, तो हमारे पास ratio ये निकल के आया, ठीक है। तो एक सौ अस्सी तो पहले थे, जब ये तीनों हटा दिए तो कितने बचे होंगे, डेढ़ सौ बचे होंगे, जिनको हमने किस ratio में डिवाइड किया होगा, four is to five is to six में। तो अब पहले देख लेते हैं कि डेढ़ सौ को किस किस ratio में कितना कितना बांटा होगा। तो फोर फोर, फाइव और सिक्स टोटल कितने हो गए ये, पंद्रह। तो डेढ़ सौ के पंद्रह पार्ट किए, तो एक पार्ट पंद्रह से डिवाइड कर दो, एक पार्ट की वैल्यू आ जाएगी आपकी ten, ten equals to one part, ठीक है। एक पार्ट की वैल्यू दस है तो चार पार्ट की हो गई चालीस, पाँच पार्ट की हो गई पचास और छः पार्ट की हो गई साठ, राइट। इतना समझ आया।
अब आगे देखो, अगर डेढ़ सौ रुपये को हमने इस हिस्से, इतने हिस्सों में बांटा और चालीस, पचास और साठ साठ रुपये आ रहे हैं तो पहले जब एक सौ अस्सी रुपये थे, यानी कि इस, इसके पास आठ रुपये और होने चाहिए तो इसका पहले वाला अमाउंट क्या होगा? फोर्टी एट रुपीज़ रहा होगा इसके पास, आठ रुपये और प्लस कर दो। बी के पास पचास प्लस टेन और होंगे क्योंकि दस हमने हटा दिए थे तो इसके पास सिक्सटी रुपीज़ होंगे। सी के पास सिक्सटी प्लस ट्वेल्व, इसके पास सेवेंटी टू रुपीज़ होंगे। तो ए, बी और C forty eight is to sixty is to seventy two rupees sorry ratio नहीं, ये अमाउंट है। एक सौ अस्सी जो रुपये हैं वो इस तरह से इन तीनों में डिवाइडेड होंगे। इन क्वेश्चंस को एक बार आप वीडियो तो देख ही लोगे, पर अगर आपको लग रहा है अभी समझ आ गए हैं या थोड़ा थोड़ा डाउट लग रहा है तो आप फिर से वीडियो को चलाओ और हर एक question को मैं, मेरे सॉल्व करने से पहले रोको और फिर से question को खुद सॉल्व करने की कोशिश करो। देखो आपको समझ में आ रहा है कि नहीं, तभी पता चलेगा कि नहीं तो सुनते सुनते तो लगेगा कि हाँ सब कुछ समझ आ गया है। जब तक खुद सॉल्व नहीं करोगे तब तक कुछ नहीं पता चलने वाला है।